नमस्कार दोस्तों स्वागे था आपका हमारी यूट्यूब चेनल मेथर्ड क्लासेज में इस वीडियो में हम आज आपके लिए लेके आएं और आर भी एंटीपीसी तदा गुरूप डी के अंदर जो जर्णरल साइंस का जो टोपिक है उसके बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन्स है जो हर साल रेलवे के अंदर पूछे जाते हैं देखते हैं वन बाई वन क्यूशन तदा उनके एक्स्प्लेनेशन की उसका आंसर क्या होगा तो क्यूशन नमर फर्स्टे आपका मानव शरीर का पर्तिरोद सुस्क्त दसा में लगबल कितना होता है यानि कि मानव जो फुम्न बोडी है उसका जो रेजिस्टेंस है पर तिरोद और है वो कितना होगा जब ड्राइ कंडिशन के अंदर तो इसका क्रेक्ट आंसर होगा दस कि पवर्वर ती जो उनिट क्या होती है विदूत चाल लगता यानि connectivity क्या होती है जी इस इकल टुब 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 टु विदुत और चुम्बकतों के बीच लिंक की खोज किस ने की थी तो इसका करेक्ट आंसर है माइकल फेराडे ने माइकल फेराडे ने विदुत और चुम्बकतों के बीच के लिंक की खोज की थी अब माइकल फेराडे ने एक सिद्धान दिया था क्या दिया था हूँ उन्होंने ग्याद किया कि जब किसी conducting coil यानि के परिनालिकाम के सम्मुख किसी चुम्बक को तीर्व गति से लाया जाता है तो उनमें विदुद्दारा उत्पुन होती है तो इसे अपन तो जो बीच के लिंग की कोच किस ने किय थी माइकल फेराडे ने इसका correct answer का option c यानि विद्धुद्द और चुम्बक के लिंग किस ने किस ने किती माइकल फेराडे ने option नमर c का correct answer होगा next question है Tesla चुम्बक की एका unit है यानि Tesla किस की unit है Tesla हो चुम्बक के परेरण की unit है अप्सन नमर a इसका correct answer होगा तो इसको अपन जो दरसाते हो टी टेसला तो इसकी यूनिट क्या होगी वेबर पर मेटर स्क्वाइर तो यह किसकी यूनिट है यह चुम्ब की परेरेन की यूनिट है option number A इसका correct answer का T या फिर direct ऐसे भी पूछ लेता है जो चुम्ब की परेरेन की यूनिट क्या होती है तो बहुत बार एक्जाम में यह क्विशन पुछाए कि तो की यूनिट क्या होगी वेबर परेमेटर स्कायर इसकी यूनिट होगी next question number 5 आपका चालक का पर्तिरोध किस से बढ़ता है चालक का पर्तिरोध है वो किस से बढ़ता है चालक का पर्तिरोध है वो लंबाई में वर्दिस है ताबमान में वर्दिस है अनुप्रस्त कार्ट चेतर में कमी से या इन में से सभी तो इसका correct answer होगा option number D इन में से सभी कैसे होगा इसका एक सिदा सा formula है चालक का पर्तिरोध है नहीं resistance कैसे बढ़ता है तो R is equal to Rho L upon A तो resistance कैसे बढ़ेगा जब Rho क्या है तार के पदार्थ की पर्तिरोध दगता L लंबाई में वर्दिस से बढ़ेगा अनुप्रस्त कार्ट की चेतर में इसको अगर A को कम करेंगा अनुप्रस्त कार्ट उसको अगर कम करेंगे तो resistance से बढ़ेगा लंबाई में वर्दि से बढ़ेगा ताबमान में वर्दि से बढ़ेगा तो इसका correct answer का इन में से सभी option number D इसका correct answer होगा तो इस सिधा सा परोला आपको याद रहेगे न R is equal to Rho L upon A इस पर बहुत सारी questions बनते है next question है question number 6 question number 6 है जिन पदार्थ में अनन्त विद्यूत परतिरोध होता है उन्हें क्या कहते है जिन पदार्थ में अनन्त विद्यूत परतिरोध होता है उन्हें हम विद्यूत रोधी कहते है जिनका विद्यूत प्रतिरोद जिनका ज़्यादा होता है उन्हें विद्यूत रोधी कहते हैं यानि जैसे अगर जिसका रेश्टन ज़्यादा होगे तो वहाँ पे जो current का conduction है वो बहुत कम होगा तो उन्हें क्या बोलते हैं पन विद्यूत रोधी ओप्सन नमर सी इसका correct answer होगा नेक्स्ट क्यूशन है क्यूशन नमर सेवन एसी को डिसी में रुपांतरित करने के लिए परिव्प साधन को कहते हैं यानि एसी को डिसी में जो convert करता है उसी हम क्या कहते हैं वो है दिस्ट कारी जिसको अपन rectifier बोलते हैं rectifier का क्या काम होता है AC को DC में वो DC को अगर AC में बोलते हैं convert करते हैं उसी कहते हैं inverter और dynamo का क्या काम है dynamo को क्या करता है कि जो आपकी mechanical energy है mechanical energy को electrical energy में convert करता है dynamo और प्रिणामितर के अगर बात करें प्रिणामितर को क्या बोलते हैं transformer का क्या काम होता है high voltage को low voltage में convert करता है तथा low voltage को high voltage में convert करता है लेकिन अब उनको question क्या बुचा है AC को DC में convert कोन करता है DC कारी rectifier तो option number 20 का correct answer होगा next question है note gate किस के दवारा किरियानुइद किया जा सकता है note gate का symbol क्या होता है यह note gate का symbol हो गया तो इसका correct transfer होगा होगा एकल transistor है इसको अपन एकल transistor से किरियानुइद किया जा सकता है इसको अपन inverter भी बोल सकते हैं इधर 0 देंगे तो इधर output में 1 आएगा इंपुट में 1 देंगे तो output में 0 आएगा इसलिए अपने इसको इनवर्ट भी बोल सकते है next question question number 9 जो ठोस उच ताप पर विदूत का वहन करते हैं परन्तो नियोन ताप पर नहीं वे कहलाते हैं वो क्या कहलाते हैं अर्थ चालक अर्थ चालक यानि सेमी कंड़क्टर सेमी सेमी कंड़क्टर उसको अपन बोलते हैं अर्थ चालक और सेमी कंड़क्टर बोलते हैं सेमी कंड़क्टर इसका explanation क्या होगा सेमी कंड़क्टर पदार्थ की विदूत चालकता ताप के बढ़ने पर बढ़ती है तता ताप के गटने पर गटती है परम सुन्य ताप पर जो semiconductor यानिकी जो अर्थ चालाग है वो परम सुन्य ताप पर अर्थ चालाग की बाती विभार करेगा तो इसके जो एक्जाम्पल ही है जो अर्थ चालाग के जो एक्जाम्पल है उदारन हो वो क्या क्या है तो इसका हुग्या Germanium Silicon लिकोन तथा गेलियम और सिनेट ये इसके एक्जाम्बल होगे अर्चालक के सेमिकंडुक्टर के नेक्स्ट कुछन है जब किसी कुंडली में कुंडलों की संख्या कुंडली की लंबाई में कोई परिवर्थन किये बिना तीन गुनी कर दी जाएगी यहने क्या पूछ रहा है कि जो कुंडली की संख्या N है वो तीन गुनी कर दी जाए तथा L है वो constant उसमें कोई परिवर्थन ने लंबाई में कोई परिवर्थन नहीं कर रहे हैं तो उसका जो परिवर्थन हुआ है जो L है वो क्या होगा तो इसका formula है सिधा सिधा कि L is equal to mu n square a upon L तो अकुन को क्या व constant है A की value अपन को दी भी नहीं है N कितना कर रहे हैं अपन तीन गुना कर रहे हैं तो direct सिधा formula क्या हो जाएगा L कि किसके समान पाती है N square के अगर N की value तीन गुनी कर दी जाए N तीन गुना कर दी जाए तो L is equals हो जाएगा No तो इसका correct answer होगा option नमर ए अरे नेक्स्ट क्यूसेंन नेमल कितमीसे कौनसा सरवत्तम विदुद चालक है तो सब Sew सब 경पा है ताम्भा उसके बाद में है सोना कर सबसुर्णा कि ए सबसे ज़्यादा जो विदूत का चाला का हुआ है चांदी उसके बाद में तांबा उसके बाद में सोनना और सबसे लास्ट में है अलूमीनियम तो इसका करेक्ट आंसवर हो जाएगा चांदी तो फ्लॉरेशन लेम में चोका परियोग क्या है तो इसका आंसर आपको एमारे वीडियो के अच्छा लगा तो इसको लाइक करें inside चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों जो इसकी RRB NTPC Group D के तहरी कर रहे हैं उनको भी ये शेर करें Thank you